आउटरीच सत्र में हिस्सा लेने के साथ ही कई देशों के राष्ट्राध्यक्षों के साथ द्विपक्षीय मुलाकात की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। और अब स्वदेश वापस आ चुके हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। अब से कुछ देर पहले की ये तस्वीरें बस, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वदेश पहुंचे। तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ये पहली यात्रा थी इटली की, G7 की। और ख़ासतौर से अगर बात की जाए, प्रधानमंत्री ने अपना जो अनुभव था G7 का, उसको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर भी साझा किया था। प्रधानमंत्री ने कहा था कि G7 शिखर सम्मेलन बहुत ही एक अच्छा दिन रहा। खासतौर से विश्व के जो नेता हैं उनके साथ बातचीत की गई, विभिन्न विषयों पर चर्चा इस दौरान हुई। साथ मिलकर हमारा लक्ष्य ऐसे प्रभावशाली समाधान तैयार करना है जो कि वैश्विक समुदाय को लाभ पहुंचाएं और भविष्य की पीढ़ियों के लिए एक बेहतर दुनिया बनाएं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो कि इटली के एक दिवसीय यात्रा पर थे, G7 शिखर सम्मेलन में पहुंचे थे और उसके बाद अब स्वदेश लौटे हैं इटली की सफल यात्रा के बाद। प्रधानमंत्री मोदी ने G7 के आउटरीच सत्र में भी हिस्सा लिया था, अलग-अलग विषय पर जिसमें चर्चा की गई थी। अलग-अलग देशों के जो नेता हैं उनके साथ चर्चा हुई और उसी के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर भी लिखा था कि मैं इटली के लोगों और सरकार को उनके गर्मजोशी भरे आतिथ्य के लिए धन्यवाद देता हूं। काफ़ी सफल माना जा रहा है प्रधानमंत्री का एक दिवस के दौरा। इसको पूरा करने के बाद, एक सफल यात्रा के बाद अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वदेश लौट चुके हैं। इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपुलिया, इटली के अपुलिया में G7 शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था, जहां पर आमंत्रित थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और इस दौरान न सिर्फ जो आउटरीच सत्र था उसमें उन्होंने हिस्सा लिया, इसके साथ ही कई देशों के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष थे उनसे बातचीत की, द्विपक्षीय जो बैठकें हैं वो भी हमने देखी।
Unleash your creative power with Acer Swift Go AI. Crystal clear visuals. Featuring flawless communication.